मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखेगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को आज ही सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में सभी जिला अस्पतालों में नवजात शिशुओं की देखभाल हेतु फैमिली केयर सेंटर्स का आरंभ किया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम की दृष्टि से आप लोग याद कर लीजिएगा। Rajasthan के अंदर सभी जिला अस्पतालों के अंदर जो नवजात शिशुओं की देखभाल हेतु फैमिली केयर सेंटर्स का जो आरंभ किया गया वो कब किया गया, जल्दी से आप लोग उत्तर बताइएगा। तो ये 2016 में किया गया, लेकिन आपको डेट भी याद होनी चाहिए। तो 2 अक्टूबर 2016 को ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, देश का पहला योग चिकित्सा अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद कर लीजिएगा कि देश का पहला योग चिकित्सा अनुसंधान केंद्र जो कि Rajasthan के अंदर स्थापित किया गया था, और ये कहाँ पे किस सिटी के अंदर किया गया, तो जयपुर के अंदर। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रोमेटोलॉजी का आरंभ Rajasthan के किस जिले में किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग उत्तर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट में दीजिएगा। तो इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रोमेटोलॉजी का जो आरंभ है वो Rajasthan के किस जिले में किया गया? जयपुर के अंदर। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, निम्न में से वृहत Rajasthan संघ में सिरोही कब सम्मिलित किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि वृहत Rajasthan संघ में सिरोही को जो है कब शामिल किया गया, तो 26 जनवरी 1950 को। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं, निम्न में से Rajasthan नहर यानी इंदिरा गांधी नहर फीडर की कुल लंबाई कितनी है? Rajasthan नहर जिसका जो है अभी नाम है इंदिरा गांधी नहर फीडर की आपको कुल लंबाई बतानी है 204 किलोमीटर। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, इजी क्वेश्चन है लेकिन ऐसे प्रश्न में एग्जाम में बन जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, Rajasthan का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? ये प्रश्न भी इजी है लेकिन एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है कि जो Rajasthan का टोटल एरिया है वो भारत के टोटल एरिया का कितना प्रतिशत है, तो दस पॉइंट फोर वन प्रतिशत। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, Rajasthan राज्य के कौन से स्थान पे सबसे अधिक बारिश होती है? Rajasthan के किस जो है स्थान पे सबसे ज़्यादा बारिश रहती है? जल्दी से आप लोग उत्तर बताइएगा। तो Rajasthan में सबसे ज़्यादा बारिश होती है माउंट आबू के अंदर, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। अगर आपसे जिले के नाम पूछा जाए तो झालावाड़ इसका सही उत्तर रहेगा। ठीक है, यहाँ पे हम एग्जैक्ट स्थान की बात करें तो माउंट आबू इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में ताल छापर अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? Rajasthan के अंदर ताल छापर अभ्यारण्य जो कि किसके लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध माना जाता है? तो काले हिरणों के लिए ताल छापर अभ्यारण्य बहुत फेमस है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, Rajasthan राज्य का आकार किस प्रकार का है? ये प्रश्न में एग्जाम में बन चुका है। आज के वीडियो में वही क्वेश्चन है जो या तो एग्जाम में पूछे गए या फिर आगे पूछे जा सकते हैं। आप लोग वीडियो को दोबारा देख सकते हैं, आपके दो से चार नंबर आराम से पक्के हो सकते हैं क्योंकि ये सारे important question हैं। तो Rajasthan राज्य का जो आकार है वो है विषम कोण चतुर्भुज का, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, Rajasthan राज्य का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल के मामले में Rajasthan का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? अगर हम जनसंख्या की बात करें तो उसका भी हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आप लोग बताइए कि क्षेत्रफल के मामले में Rajasthan का सबसे बड़ा जिला जैसलमेर है। अगर जनसंख्या की बात करें तो सबसे बड़ा जिला है वो जो कि जयपुर है। जनसंख्या के मामले में सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो कि जयपुर के अंदर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan राज्य का सर्वाधिक भाग कौन सा है? Rajasthan का सर्वाधिक भाग कौन सा है? रेगिस्तान है, मैदान है, पहाड़ी है या बंजर है? वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम की दृष्टि से। तो यहाँ पे Rajasthan का सर्वाधिक भाग है जो कि रेगिस्तान है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan का प्रसिद्ध कैला देवी मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? Rajasthan के अंदर कैला देवी मेला बहुत फेमस है और ये किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो करौली के अंदर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan राज्य में सर्वाधिक नदियां किस संभाग में है? सबसे ज़्यादा Rajasthan के जो है किस जिले के अंदर सर्वाधिक या फिर किस जो संभाग के अंदर सर्वाधिक नदियां बहती हैं? तो कोटा के अंदर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। Rajasthan में जो है किस संभाग के अंदर सबसे ज़्यादा नदियां? तो कोटा के अंदर। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन थे? Rajasthan के प्रथम राज्यपाल का नाम आपको बताना है, तो सरदार गुरुमुख निहाल सिंह, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, Rajasthan राज्य के वनों में सर्वाधिक क्षेत्र वाले वन कौन से है? Rajasthan राज्य के वनों में सबसे ज़्यादा वन कौन से पाए जाते हैं? पलाश, सुसक या धोक। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य के किस जिले में वर्षा का वार्षिक औसत सर्वाधिक रहता है? Rajasthan राज्य के किस जिले में बारिश का वार्षिक औसत सबसे ज़्यादा रहता है? तो झालावाड़ के अंदर, यानी झालावाड़ में सबसे ज़्यादा बारिश रहती है। अगर हम एग्जैक्ट स्थान की बात करें तो माउंट आबू। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, Rajasthan में जो है शेखावाटी क्षेत्र का कौन सा नृत्य होता है? Rajasthan के शेखावाटी भाग में कौन सा नृत्य सबसे ज़्यादा फेमस माना जाता है? तो गिद्दड़ नृत्य, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, बणीसनी चित्र जिसे भारतीय मोनालिसा कहा जाता है, यह Rajasthan के किस चित्रशैली के अंदर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सीधा सा प्रश्न बनता है कि भारतीय मोनालिसा किसे कहा जाता है, तो बणीसनी को। और ये Rajasthan की किस चित्रशैली के अंदर है? तो किशनगढ़ के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा, किशनगढ़ चित्रशैली में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, निम्न में से Rajasthan की शिमला किस सिटी को कहा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में प्रश्न बन चुका है। सीधा सा एग्जाम में पूछा जाता है कि Rajasthan की शिमला किस सिटी को कहा जाता है, तो माउंट आबू को, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, Rajasthan में महाशिवरात्रि पशु मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? Rajasthan के अंदर महाशिवरात्रि पशु मेला जो कि किस जिले में आयोजन किया जाता है? करौली, भरतपुर, बांसवाड़ा या धौलपुर? सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताइएगा। तो महाशिवरात्रि पशु मेला जो कि करौली जिले के अंदर, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, निम्न में से भारत में संगठित कृषक आंदोलन सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुआ था? भारत के अंदर संगठित कृषक आंदोलन सबसे पहले कहाँ पे प्रारंभ हुआ था? आप जानते हैं बिजोलिया और बेगू बहुत फेमस रहे किसान आंदोलन जो कि Rajasthan से जुड़े हुए हैं। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा, बिजोलिया किसान आंदोलन। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, राज्य में 28 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को रात्रि को Rajasthan के किस स्थान पर सेना ने विद्रोह कर दिया था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका, आपको याद होना चाहिए कि 28 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को रात्रि के दौरान Rajasthan के किस स्थान पर सेना ने विद्रोह किया था? तो नसीराबाद, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, निम्न में से संयुक्त Rajasthan की स्थापना कब हुई थी? Rajasthan के अंदर जो है संयुक्त Rajasthan की स्थापना कब हुई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए। तो संयुक्त Rajasthan की स्थापना 18 अप्रैल 1948 को, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, Rajasthan की प्रसिद्ध इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार, Rajasthan नहर या फिर इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार का नाम आपको बताना है। यह प्रश्न में एग्जाम में रिपीट हो चुका है। वही प्रश्न है जो या तो एग्जाम में पूछे गए या फिर एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप लोग वीडियो को दोबारा देखिएगा, इन प्रश्नों को आप लोग याद कर लीजिएगा। तो इंदिरा गांधी नहर के जो योजनाकार है वो कंवर सेन है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें, Rajasthan की प्रसिद्ध रचना बातानी फुलवारी के लेखक कौन है? Rajasthan की प्रसिद्ध रचना बातानी फुलवारी के लेखक है विजय दान देथा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajasthan राज्य के किस जिले की सीमा पंजाब से नहीं लगती? इनमें से किस जिले की सीमा पंजाब से नहीं लगती, आपको उत्तर बताना है। और ये भी बताना है कि 25 में से आपके कितने सही ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेके कोई डाउट हो, राय या सुझाव देना हो, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। और डेली Rajasthan GK के ऐसे important question के वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल को आज ही सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको रोजाना Rajasthan GK के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। और पास में जो घंटी बनी है उसको जरूर दबा लीजिएगा। Best of luck and thank you.